नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. आज 10 जुलाई से पटना में 7 दिनों तक का लॉकडाउन शुरू हो चुका है, जो 16 जुलाई तक जारी रहेगा। इस लॉकडाउन को लेकर आम लोगों में काफी कंफ्यूजन देखने को मिल रहा है। खासकर बस, रेलवे, ऑटो और निजी वाहनों के परिचालन को लेकर पटनावासी काफी ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं। इसलिए सबसे पहले आपको बता दूं कि पटना में लगे इस बार के लॉकडाउन में वाहनों की आवाजाही पर रोक नहीं है। सार्वजनिक सेवा के साथ ही निजी वाहनों का आवागमन अनलॉक टू में जिस तरह से जारी था वैसे ही बना रहेगा, इसमें कोई फेरबदल नहीं की गई है। यानी बस और ऑटो की सेवा जारी रहेगी, लेकिन साथ ही यह आवश्यक कर दिया गया है कि गाड़ियों में बैठने वाले लोगों ने मास्क जरूर लगाया हो, अन्यथा गाड़ियों को जब्त करने की कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा बिना काम वाहन लेकर निकलने वाले लोगों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी। अगर आप निजी वाहन लेकर बाहर निकल रहे हैं तो जरूरी काम का प्रमाण साथ में रखना होगा। पिछले लॉकडाउन की तरह पास की आवश्यकता इस बार नहीं होगी। डीएम कुमार रवि ने बताया कि ट्रांसपोर्ट सर्विस को लॉकडाउन में छूट दी गई है, क्योंकि इस दौरान जिन्हें जरूरी कार्य से जाना होगा वे जा सके। इसके अलावा डीएम ने सभी सरकारी और प्राइवेट संस्थानों को बंद करने के आदेश दिए हैं, लेकिन आवश्यक सेवा से जुड़े कार्यालय खुले रहेंगे। प्रशासन ने फल, सब्जी, दूध, मांस, मछली एवं किराना दुकानों को खोलने की समयावधि तय की है। सुबह छह बजे से दस बजे तक, शाम चार बजे से सात बजे तक ही ये दुकानें खुली रहेंगी, ताकि लोग जरूरत के सामान खरीद सकें। लेकिन यह जरूरी है कि इन सामानों की खरीदारी आप अपने निकट के दुकानों से ही करें। पटना के डीएम कुमार रवि ने बताया कि कोरोना का संक्रमण पटना में काफी तेजी से फैल रहा है, इसलिए लॉकडाउन करना जरूरी हो गया था। उन्होंने लोगों से अपील की है कि जब जरूरी कार्य हो तभी घर से निकलें। लोगों को अपनी सेहत की सुरक्षा खुद करने की जागरूकता अपने अंदर लानी होगी। उन्होंने यह भी कहा कि अगर लोग जिम्मेदार नहीं बने तो मजबूरी में प्रशासन को ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करनी पड़ेगी जो कोरोना महामारी में लापरवाही बरत रहे हैं तथा संक्रमण फैलाने के कारण बन रहे हैं। पुलिस, सिविल डिफेंस, अग्निशमन सेवा, बिजली, जलापूर्ति, एलपीजी गैस सेवा, नगर पालिका एवं नगर निगम के आवश्यक सेवा से जुड़े कर्मचारी, हॉस्पिटल, क्लिनिक, नर्सिंग होम, किराना दुकान, एम्बुलेंस सेवा, दवा दुकान, सब्जी दुकान, दूध, मांस, मछली, बैंक, बीमा, टेलीफोन, इंटरनेट सेवा, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कार्यालय और काम करने वाले कर्मी तथा पटना उच्च न्यायालय की गाइडलाइन के अनुसार न्यायिक सेवाओं को लॉकडाउन से छूट दी गई है। सरकारी और प्राइवेट संस्थान आवश्यक कार्य को छोड़कर बंद रहेंगे। कपड़ा, फर्नीचर, प्लास्टिक, सोना चांदी, सिंगार, बर्तन की दुकान के साथ साथ बाजार की ऐसी दुकान जिसे अनिवार्य सेवा में शामिल नहीं किया गया है, ये सभी बंद रहेंगी। इस दौरान मॉल में केवल अनिवार्य सेवा से जुड़ी सामग्री की ही बिक्री होगी। इस बार के लॉकडाउन में वाहनों को संचालित करने के लिए पास की जरूरत नहीं होगी। हालांकि यात्रा करते समय लोगों को अपने पास प्रमाण रखना होगा कि वह किस काम के लिए बाहर जा रहे हैं। उसी प्रकार श्राद्ध या अन्य किसी कार्यक्रम में जाने के लिए लोग अपने वाहन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें प्रमाण देना होगा, यानी आपको कार्ड लेकर चलना होगा। इसके अलावा विकास से जुड़ी योजनाएं और निर्माण कार्य लॉकडाउन की अवधि में प्रभावित नहीं होगा। रोजगार सृजन से संबंधित कार्यालय भी खुले रहेंगे ताकि प्रवासी मजदूरों को काम मिलने में परेशानी नहीं हो सके। बिहार से जुड़ी सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।